प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने केंद्रीय राज्य मंत्री एल मुरुगन के आवास पर पोंगल समारोह में लिया हिस्सा। मोटे अनाज को लेकर देश विदेश में नई जागृति आने पर जताई खुशी। केंद्रीय नागर विमानन मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया पानीपत शौर्य दिवस कार्यक्रम में हुए शामिल। कहा, प्रधानमंत्री ने विश्व पटल पर भारत को आर्थिक शक्ति के साथ साथ आध्यात्मिक शक्ति के रूप में भी किया प्रस्तुत। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने करनाल में अधिवक्ताओं के लिए नए चैम्बर कॉम्प्लेक्स की रखी आधारशिला। कहा, अधिवक्ताओं के साथ साथ आमजन को भी होगा फायदा, एक एकड़ में 260 चैम्बर बनाए जाएंगे। और प्रधानमंत्री के आह्वान पर देश भर के मंदिरों में आज से चलाया गया स्वच्छता अभियान। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा व केंद्रीय मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने की सफाई। प्रदेश में भी अभियान की हुई शुरुआत। नमस्कार, मैं हूं शैली तनेजा। अब समाचार विस्तार से। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने सूचना एवं प्रसारण राज्य मंत्री एल मुरुगन के आवास पर पोंगल समारोह में हिस्सा लिया। इस अवसर पर तेलंगाना के राज्यपाल मौजूद रहीं। इस दौरान सांस्कृतिक कार्यक्रम भी प्रस्तुत किए गए। पोंगल दक्षिण भारत के प्रमुख त्योहारों में से एक है और इस पर्व को बहुत धूमधाम से मनाया जाता है। मकर संक्रांति की तरह ये पर्व भी सूर्य के उत्तरायण का त्योहार है। इस समय फसल की कटाई की जाती है और इसको लेकर खुशियां मनाई जाती हैं। पोंगल फसल कटाई और संपन्नता के प्रतीक का उत्सव होता है। पोंगल के दिनों में घर के बाहर रंगोली बनाई जाती है। साथ ही ये पर्व ईश्वर को धन्यवाद देने के अवसर के रूप में भी मनाया जाता है। प्रधानमंत्री ने कहा कि पोंगल के दिन तमिलनाडु के हर घर से पोंगल धारा का प्रवाह होता है। उन्होंने सभी के जीवन में सुख, समृद्धि और संतोष की धारा के प्रवाह की होने की कामना की। पीएम ने कहा कि पोंगल का त्योहार एक भारत श्रेष्ठ भारत की भावना को दर्शाता है।
और उसकी विविधता भी कोलम के जैसी है। जब देश का कोना कोना एक दूसरे से भावात्मक रूप से जुड़ता है तो हमारी शक्ति एक अलग रूप दिखाती है। पोंगल का पर्व भी एक ऐसा ही पर्व है जो एक भारत श्रेष्ठ भारत की राष्ट्र भावना को दर्शाता है।
प्रधानमंत्री ने कहा कि पोंगल पर्व में ताज़ी फसल को भगवान के चरणों में समर्पित करने की परंपरा है। इस पूरे उत्सव में परंपरा के केंद्र में हमारे अन्नदाता, हमारे किसान हैं। भारत का त्योहार किसी न किसी रूप में गांव, किसानी और फसल से जुड़ा होता है। उन्होंने सुपर फूड को लेकर देश और दुनिया में नई जागृति आने पर खुशी व्यक्त की।
श्री अन्न को लेकर नए स्टार्टअप शुरू कर रहे हैं और ये स्टार्टअप्स आज बहुत पॉपुलर हो रहे हैं। श्री अन्न के उत्पादन से हमारे देश के तीन करोड़ से अधिक छोटे किसान जुड़े हुए हैं। हम श्री अन्न को प्रमोट करते हैं तो सीधे सीधे ये तीन करोड़ किसानों का भला होता है।
हिंदू धर्म में मकर संक्रांति का जो आज का पर्व है वो भी विशेष महत्व रखता है। जब सूर्य देवता धनु राशि से निकलकर मकर राशि में प्रवेश कर जाते हैं तो इसे मकर संक्रांति का नाम दिया गया। हरिद्वार और अयोध्या में श्रद्धालुओं ने आज सुबह गंगा नदी में आस्था की डुबकी लगाई और वहीं 14 जनवरी मकर संक्रांति पर साल का पहला गंगा स्नान भी माना जाता है। श्रद्धालुओं की भक्ति के आगे कड़ाके की सर्दी का भी कोई असर होता हुआ नजर नहीं आया। हिंदू धर्म में मकर संक्रांति के अवसर पर गंगा में स्नान और दान को बेहद अहम माना जाता है। नदियों को पुण्यदायिनी माना जाता है। मकर संक्रांति यानी उत्तरायण पर्व के अवसर पर प्रधानमंत्री ने सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म एक्स पर एक पोस्ट में सबके लिए खुशी और मंगल की कामना की। उन्होंने आशा व्यक्त की है कि उत्तरायण प्रत्येक व्यक्ति के लिए अवसर और संभावनाओं के नए द्वार खोलेगा। उन्होंने ईश्वर से हर किसी की सदिच्छा पूरी होने की कामना भी की है। केंद्रीय नागर विमानन व इस्पात मंत्री ज्योतिरादित्य सिंधिया आज पानीपत के ऐतिहासिक स्थल काला आम पर आयोजित शौर्य दिवस कार्यक्रम में बतौर मुख्य अतिथि शामिल हुए। इस अवसर पर उन्होंने शहीद स्मारक शौर्य तीर्थ धाम पर श्रद्धांजलि अर्पित की। अपने संबोधन में केंद्रीय मंत्री ने कहा कि मैं इस युद्ध में शहीद होने वाले तथा हिंदवी स्वराज का परचम लहराने वाले मेरे सम्मानित पुरखे समेत कई मराठा योद्धाओं के अदम्य साहस को कोटि-कोटि नमन करता हूं। आज की धुंध भरी सुबह 14 जनवरी 1761 के पानीपत के उस ऐतिहासिक सुबह जैसी ही है जब वीर मराठा योद्धा विदेशी आक्रांताओं के अत्याचार के विरुद्ध दीवार बनकर खड़े हो गए। एक मराठा के रूप में आज मेरे लिए अत्यंत गौरव का दिन है जब देश पानीपत के तीसरे युद्ध में शहीद हुए मराठा और सिंधिया वीरों को श्रद्धांजलि देने के लिए पानीपत शौर्य दिवस मना रहा है। एक मराठा होने के नाते मेरा सीना गर्व से फूल जाता है।
कि भारत की आज़ादी के 75 वर्ष बाद छत्रपति शिवाजी के योगदान को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने पहचाना। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने विश्व पटल पर भारत को आर्थिक शक्ति के साथ साथ आध्यात्मिक शक्ति के रूप में भी प्रस्तुत किया है, जिससे भारत की साख विश्व मानचित्र पर बढ़ी है।
जब 75 वर्ष बाद इस देश के अंदर अगर किसी ने छत्रपति शिवाजी महाराज को पहचाना तो हमारे पंत प्रधान प्रधानमंत्री ने माना, जिन्होंने भारतीय नौसेना के झंडे पर छत्रपति शिवाजी महाराज का अलख संपूर्ण रूप से डालने का कार्य कर दिया।
मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने आज करनाल में अधिवक्ताओं के लिए नए चैम्बर कॉम्प्लेक्स की आधारशिला रखी। इस दौरान उन्होंने इस कॉम्प्लेक्स के फंड में अपनी ओर से 31 लाख रुपए देने की भी घोषणा की। इस मौके पर करनाल के जिला एवं सत्र न्यायाधीश चंद्रशेखर भी मौजूद रहे। कार्यक्रम के दौरान मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने कहा कि ट्रांसपोर्ट डिपार्टमेंट की एक एकड़ जमीन अधिवक्ताओं के नए चैम्बर बनाए जाने के लिए सरकार की ओर से दी गई है। यहाँ 260 चैम्बर बनेंगे। इससे अधिवक्ताओं के साथ साथ आम जनता को भी लाभ मिलेगा। उन्होंने इस नए कॉम्प्लेक्स के लिए सभी अधिवक्ताओं को हार्दिक बधाई दी। मुख्यमंत्री ने बार एसोसिएशन कॉम्प्लेक्स के लंबित बिजली बिल को लेकर जल्द से जल्द कोई समाधान निकालने का भी आश्वासन दिया। मुख्यमंत्री ने इस अवसर पर आमजन को मकर संक्रांति की बधाई दी। उन्होंने कहा कि इस दिन सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण की ओर बढ़ता है। हमारे जीवन को अंधकार से उज्ज्वलता की ओर ले जाने का दिन है। मेरी कामना है कि सभी प्रदेशवासियों के जीवन में उज्ज्वलता आए।
जिला बार एसोसिएशन की ओर से जो एक निवेदन हमको मिला था, उनको एक एकड़ जमीन हमने उपलब्ध करवाई है और जो इनके चैम्बर्स के लिए आज शिलान्यास किया है, उस शिलान्यास के अवसर के ऊपर इन्होंने भी अपने योगदान को आगे बढ़ा करके और उसको बनाने का एक निर्णय लिया है। इनकी अपेक्षा थी कि हम भी इसमें कुछ योगदान करें, तो इकतीस लाख रुपए का योगदान। मकर संक्रांति का ये उत्सव है और जैसा हम जानते हैं कि मकर संक्रांति के दिन सूर्य और पृथ्वी की जो दिशा रहती है उसमें एक परिवर्तन आता है कि सूर्य दक्षिणायन से उत्तरायण की ओर प्रवेश करता है। हमारे जीवन में अंधकार से उज्ज्वल उज्ज्वलता की ओर ले जाने का ये दिन है और मैं शुभकामना करता हूँ सभी अपने करनाल निवासियों से भी और पूरे प्रदेश के लोगों की भी जीवन में उज्ज्वलता आए और उनका जो जीवन सफल रहे।
अयोध्या में 22 जनवरी को श्री राम जन्मभूमि मंदिर में होने जा रहे प्राण प्रतिष्ठा समारोह के लिए पूरा देश उत्साहित है। देश और दुनिया के लोग 22 जनवरी का बेसब्री से इंतजार कर रहे हैं। ये दिन प्रधानमंत्री मोदी के लिए भी बेहद खास है। अयोध्या में भगवान श्री राम का भव्य मंदिर का सपना पीएम मोदी ने आज से सालों पहले देखा था। इतिहास के पन्नों को पलटें तो पता चलता है कि आज से ठीक बत्तीस साल पहले प्रधानमंत्री ने अयोध्या में रामलला के दर्शन किए थे।
दरअसल प्रधानमंत्री मोदी कन्याकुमारी से कश्मीर तक एकता का संदेश फैलाने के लिए एकता यात्रा पर थे। जय श्री राम के नारों के बीच नरेंद्र मोदी ने संकल्प लिया था कि राम मंदिर बनने पर ही वो यहाँ वापस आएंगे। अनगिनत हिंदुओं की सदियों से सदियों की दृढ़ता के बाद भगवान श्री राम को उनकी जन्मभूमि पर एक भव्य मंदिर में पुनः स्थापित किया जा रहा है। भाजपा के राष्ट्रीय अध्यक्ष जेपी नड्डा ने अयोध्या में राम मंदिर के प्राण प्रतिष्ठा समारोह से पहले स्वच्छता अभियान के तहत दिल्ली के गुरु रविदास मंदिर में सफाई अभियान में भाग लिया। भाजपा अध्यक्ष ने स्वच्छता अभियान पर खुशी जाहिर करते हुए कहा कि हम सभी तीर्थ स्थलों पर सफाई अभियान में शामिल होंगे और भजन कीर्तन करेंगे। 22 जनवरी को हर व्यक्ति अपने घरों में दीप जलाएगा और राम की आराधना में हम अपने आप को समावेश करेंगे।
तारीख तक हम हरेक तीर्थ स्थल, मंदिर, जो भी तीर्थ क्षेत्र होगा उसका हम, उसकी हम सफाई भी अभियान में अपने आप को शामिल करेंगे।
ओडिशा के अंगुल में केंद्रीय शिक्षा मंत्री धर्मेंद्र प्रधान ने राम मंदिर प्राण प्रतिष्ठा कार्यक्रम से पहले स्वच्छता अभियान के तहत मां हिंगुला मंदिर में स्वच्छता अभियान चलाया।
भव्य मंदिर का प्राण प्रतिष्ठा होगा। भारतीय जनता पार्टी की ओर से आह्वान किया गया है, समग्र हिंदू समाज के लोग उस कार्यक्रम की तैयारी के लिए आज से मकर संक्रांति शुरू हो रही है, आज से लेके 22 जनवरी तक भारत की सभी तीर्थ स्थानों को पहुंचे, वहां उनकी स्वच्छता अभियान चलाए, वहां अपना सेवा दे।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आह्वान पर आज देश भर के मंदिरों और तीर्थों पर स्वच्छता अभियान चलाया जा रहा है। इसी कड़ी में आज करनाल के नीलोखेड़ी स्थित संत शिरोमणि गुरु रविदास मंदिर में स्वच्छता अभियान की शुरुआत की गई। स्वच्छ भारत मिशन हरियाणा के वाइस चेयरमैन सुभाष चंद्र ने इस अवसर पर नागरिकों के साथ मिलकर मंदिर में स्वच्छता अभियान चलाया और लोगों को इस अभियान से जुड़ने की अपील की। उन्होंने कहा कि सभी लोग 22 जनवरी तक अपने आसपास के मंदिरों और तीर्थ स्थान पर जाकर साफ सफाई करें। भगवान राम जब आ रहे हैं तो हमारा एक भी मंदिर, एक भी तीर्थ क्षेत्र गंदा नहीं होना चाहिए। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने प्राण प्रतिष्ठा से पूर्व 22 जनवरी तक देश के तीर्थ स्थानों एवं मंदिरों की साफ सफाई करने और स्वच्छता का अभियान चलाने की अपील की है। इसके निमित्त नीलोखेड़ी विधानसभा के मंदिरों में स्वच्छता अभियान को प्रारंभ किया गया है। मंदिर हमारी आस्था के केंद्र हैं, उन्हें स्वच्छ और सुंदर रखना प्रत्येक नागरिक की जिम्मेदारी है।
और 21 जनवरी तक सभी सामाजिक धार्मिक संस्थाएं अपने अपने मंदिरों में, तीर्थ स्थलों पे, गुरुद्वारों में स्वच्छता अभियान चलाएं। मंदिर की साफ सफाई करें, मंदिर के प्रांगण को साफ सुथरा रखें, गुरुद्वारों के प्रांगण को साफ सुथरा करें। तो उसी कड़ी में आज यहाँ मंदिर की प्रबंधन समिति और शहर के अनेक गणमान्य लोग आज संत रविदास मंदिर पोल्ट्री एरिया में स्वच्छता अभियान चलाने के लिए पहुंचे।
स्वच्छता अभियान में शामिल लोगों ने कहा कि 22 जनवरी का दिन समस्त देशवासियों के लिए सौभाग्य का दिन है। इस दिन रामलला भव्य मंदिर में विराजमान होने जा रहे हैं। पूरे विश्व में ये दिन दीप उत्सव के रूप में मनाया जाएगा। हर घर, हर मंदिर, हर प्रतिष्ठान में दीपक जलाने के साथ ही प्रभात फेरियां निकाली जाएंगी एवं भजन कीर्तन समेत विभिन्न धार्मिक आयोजन संपन्न होंगे।
विशेष रूप देना है श्री राम जी से जोड़ करके, तो इसलिए आज हम यहाँ पे आए हैं और स्वच्छता अभियान चला रहे हैं।
जो आदेश हुआ कि जितने भी देश में मंदिर सामाजिक वो है उन सब की साफ सफाई की जाए और ये सारा कार्य स्वच्छ भारत मिशन के अंतर्गत माननीय चेयरमैन सुभाष जी के देखरेख में हो रहा है। मंदिरों को सजाएंगे, पूरे दीप जलाएंगे, जैसा एक दीपावली का माहौल है हम वैसा ही मनाएंगे।
अयोध्या धाम में श्री राम प्राण प्रतिष्ठा महोत्सव को लेकर भिवानी शहर के सालासर हनुमान मंदिर से 2100 श्री राम भक्तों ने हाथों में ध्वज लेकर शोभा और कलश यात्रा निकाली। यात्रा में 11 किलोग्राम चांदी का कलश, श्री राम चरण पादुका और श्री रामायण ग्रंथ पेटिका चांदी से युक्त रही। चांदी से युक्त कलश शहर में आकर्षण का केंद्र रहा। 22 जनवरी को होने वाले श्री राम कथा में खाकी बाबा मंदिर के महंत श्री राम कृपालु दास महाराज और हरिद्वार से मंगल आश्रम ट्रस्ट के अध्यक्ष सुरेशानंद महाराज सरस्वती विशेष सानिध्य का रहेगा। कथा व्यास स्वामी परनेंदु महाराज एवं श्री कृपालु दास महाराज ने कहा कि छोटी काशी आज शहर में भगवान श्री राम के प्राण प्रतिष्ठा को लेकर उत्साह मना रही है। कार्यक्रम के अध्यक्ष राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के सदस्य प्रदीप शर्मा और शिव शंकर कसेरा ने कहा कि ये कलश एवं शोभा यात्रा अयोध्या में बन रहे राम मंदिर की खुशी में निकाली जा रही है, जिसमें हजारों राम भक्तों ने भाग लिया है। यात्रा के दौरान अनेक स्थानों पर लोगों द्वारा भव्य पुष्पों के साथ श्री राम भक्तों का स्वागत किया गया।
पूरे हिंदुस्तान में बल्कि पूरे विश्व में जहाँ जहाँ भी हिंदू समाज है वहाँ एक उल्लास और हर्ष का वातावरण है। उसी के निमित्त अलग अलग स्थानों पर अलग अलग प्रकार के आयोजन हो रहे हैं। जैसे भिवानी की बात करें तो हनुमान धाम में यज्ञ चल रहा है।
बाबा जहरगिर आश्रम में शिव की कथा चल रही है और आज ये राम कथा जो 22 तारीख तक चलने वाली है उसका शुभारंभ हो रहा है। उसके लिए कलश और ध्वजा यात्रा एक विशाल रूप में, शायद भिवानी में इस इतनी बड़ी शोभा यात्रा, कलश और ध्वजा यात्रा पहले नहीं निकली होगी।
चार सौ पचानवे वर्षों की कठोर तपस्या के साथ, पांच लाख राम भक्तों की आहुति के साथ जब हम इस आयोजन को भगवान श्री राम लला का प्राण प्रतिष्ठा होते हुए अपने भवन में देख रहे हैं तो पूरे शहर में खुशी का उल्लास है। मेरे को ऐसा लगता है कि जो हम दीपावली मनाते हैं उससे सतगुना त्योहार ये बनेगा।
यात्रा में शामिल स्थानीय लोगों ने कहा कि इस कलश व शोभा यात्रा का मुख्य उद्देश्य यही है कि विश्व में शांति बनी रहे। उन्होंने कहा कि काफी वर्षों के बाद अयोध्या में भगवान श्री राम की प्रतिमा की प्राण प्रतिष्ठा होगी, जो कि हर भारतीय के लिए गौरव की बात है।
भगवान श्री राम जी का भव्य निर्माण जो श्री मंदिर का हुआ है, जिसमें हमारे प्रभु श्री राम जी बैठने जा रहे हैं 22 जनवरी को, उसके उपलक्ष्य में छोटी काशी भिवानी में आज ध्वजा यात्रा, कलश यात्रा एवं श्री राम कथा का भव्य आयोजन आप सभी के सहयोग भाव से मनाया जा रहा है।
आज हमने राजा रामचंद्र जी के भव्य यात्रा का स्वागत किया, पुष्प वर्षा की, जिसमें पहले कलश यात्रा और ध्वजा वाली महिलाएं थी, जिसमें से 1100 महिलाओं ने हिस्सा लिया। उसके बाद खाकी बाबा वाले मंदिर के जो मेन महंत हैं उनकी रथ यात्रा थी। उसके बाद जो राम कथा करेंगे उनका रथ।
कृषि मंत्री जयप्रकाश दलाल ने कल झज्जर जिला के मां ठोडी गौशाला में आयोजित वार्षिक उत्सव में शिरकत करते हुए जिले की सात गौशालाओं को छिहत्तर लाख रुपए की अनुदान राशि के चेक वितरित किए। उन्होंने बताया कि प्रदेश सरकार ने पंचायती जमीनों पर गौशाला बनाने का कानून पास कर रखा है। बेसहारा गोवंश को सहारा देने के लिए ये कानून पास किया गया है। प्रदेश की 650 गौशालाओं में साढ़े चार लाख से ज्यादा गोवंश की सेवा की जा रही है। पत्रकारों से बातचीत में जेपी दलाल ने कहा कि भाजपा आगामी लोकसभा व विधानसभा चुनाव के लिए पूरी तरह से तैयार है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के नेतृत्व में एक बार फिर केंद्र में बीजेपी की सरकार बनेगी। कृषि मंत्री ने कहा कि अयोध्या में बन रहे राम मंदिर का विरोध करने वाला हिंदुस्तान से अपने आप ही मिट जाएगा।
नहीं है और इतने इनके पास आर्थिक संसाधन भी नहीं है, लेकिन नई गौशालाएं और खोलेंगे हमने। आने के बाद आज देखो हरियाणा में साढ़े छह सौ गौशालाएं हैं, साढ़े चार लाख के आसपास जो है गौवंश गौशाला में है और सारे समाज सेवी गौ भगत इनकी देख रेख करते हैं। हमारा भी योगदान सरकार का भी उसमें। चुनाव तो सभी को पता है, लोकसभा का चुनाव तो आ ही गया है और इसमें सभी बच्चा बच्चा देश का बोलता है कि मोदी जी को फिर से प्रधानमंत्री बनाएंगे। हरियाणा के बारे में चुनाव आयोग या जो केंद्र के नेतृत्व है वो फैसला करेगा। हम तैयार हैं, साथ हों या अलग से। विरोध तो राम मंदिर का कोई नहीं करेगा, राम भगत है, लेकिन उसको अपने पतन दिखाई दे रहा है। जो इस देश में रहेगा, हिंदुस्तान में रहेगा, भारत में रहेगा और राम मंदिर का विरोध करेगा तो वो अपने आप ही मिट जाएगा।
सोनीपत के नांगल खुर्द गांव में पहुंची विकसित भारत संकल्प यात्रा में हरियाणा के भाजपा प्रभारी बिप्लब कुमार देव ने शिरकत की। इस दौरान उन्होंने विभिन्न सरकारी योजनाओं के लाभार्थियों को कार्ड वितरित किए। इस दौरान अपने संबोधन में उन्होंने कहा कि मोदी सरकार ऐसी पहली सरकार है जो घर घर जाकर लोगों की मांगों को पूर्ण करते हुए उनकी समस्याओं का समाधान कर रही है। इसके लिए मोदी की गारंटी वाली वैन गांव-गांव व शहर-शहर पहुंच रही है। यात्रा को शुरू बावन दिनों से अधिक का समय हो चुका है। अब लोगों को वैन की प्रतीक्षा रहने लगी है ताकि उनकी समस्याओं का निदान जल्द हो सके। मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने प्रधानमंत्री के प्रयासों को मजबूती देने में कोई कसर नहीं छोड़ी। यही कारण है कि विकसित भारत संकल्प यात्रा के अंतर्गत हरियाणा अग्रणी स्थान पर बना हुआ है। सोनीपत के सांसद रमेश कौशिक ने कहा कि यात्रा के माध्यम से केंद्र व प्रदेश सरकार के पिछले करीब नौ वर्षों की उपलब्धियों को जन जन तक पहुंचाया जा रहा है। साथ ही लोगों की मांगों को पूर्ण कर मौके पर ही उनकी समस्याओं का निपटान किया जा रहा है।
तो माननीय प्रधानमंत्री जी के नेतृत्व कोई भी स्कीम हो और राज्य सरकार में मनोहर लाल खट्टर जी के नेतृत्व में जो भी स्कीम हो, समय पे उसको लॉन्च करना और उसको समय पे काम करना, और उसके बाद भी जो लोग छूट गए हैं इन्हीं लोगों के लिए हमारे विकसित भारत यात्रा जो वैन है, मोदी जी के गारंटी वाली वैन, ये पूरे गांव में जा रहा है और गांव में जाकर वही सरकारी कर्मचारी अलग-अलग डिपार्टमेंट के उस स्टॉल में बैठते हैं और गांव वालों को बुला के लाना, ये सामाजिक संस्थाओं और पार्टी के लोगों को लगाया जाता है। और लाने के बाद इनकी जो जो हेल्थ की जांच हो, हेल्थ कार्ड बनाना हो, आयुष्मान कार्ड बनाना हो, उनके पेंशन का कार्ड बनाना हो और बाकी सब जो असुविधा है उनको, उसको दूर करने के लिए ये व्यवस्था किया गया है। मैं इसलिए माननीय प्रधानमंत्री जी को और माननीय मुख्यमंत्री जी को बहुत बहुत धन्यवाद देता हूं, जो कि इस तरीके के कार्यक्रम अब तक देश में नहीं हुई, ये पहली बार हुआ है सरकारी तरफ से।
प्रदेश में विकसित भारत संकल्प यात्रा का लाभ सभी वर्ग के लोगों को मिल रहा है, जिसको लेकर वो काफी खुश नजर आ रहे हैं। इसी कड़ी में यात्रा का सिरसा जिले के रोहिणावाली, आनंदगढ़ और ख्योंवाली गांव में पहुंचने पर ग्रामीणों ने जोरदार स्वागत किया। इस दौरान सी ओ एस ए एम बी के राष्ट्रीय चेयरमैन आदित्य देवीलाल व पूर्व विधायक बलकौर सिंह ने भी शिरकत की और ग्रामीणों को सरकार की योजनाओं से अवगत करवाया। साथ ही उन्होंने ग्रामीणों को विकसित राष्ट्र बनाने की शपथ भी दिलाई।
आदित्य देवीलाल ने कहा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी गरीबों, महिलाओं, किसानों व युवाओं के हितों की मजबूती के लिए निरंतर कार्य कर रहे हैं। इनके कौशल नेतृत्व में देश व प्रदेश ने तरक्की के नए आयामों को छुआ है। यात्रा के तहत सरकार की गारंटी वाली गाड़ी द्वारा वंचित पात्र लोगों को मौके पर योजनाओं का लाभ दिलवाया जा रहा है।
विकसित भारत यात्रा पूरे हिंदुस्तान के हर गांव में जारी है। कड़कती हुई ठंड में भी लोग आ रहे हैं, अपना काम करा रहे हैं। बहुत से लोग हैं जिनके छोटे छोटे काम थे, जिनको दफ्तरों में जाना पड़ता था, लेकिन कहीं कोई दिक्कत के कारण काम नहीं हो पा रहे थे और यहाँ मौके पे सारी समस्याओं का समाधान हो रहा है। लगभग तीस महकमे के डिपार्टमेंट के लोग आज विकसित भारत यात्रा में साथ चल रहे हैं। निश्चित तौर पे आमजन का भला होगा। हर व्यक्ति को कहीं ना कहीं ये महसूस और विश्वास पैदा होगा कि सरकार उनके साथ खड़ी है। लोग जन कल्याण की समस्याएं सुन रहे हैं और मौके पर निदान कर रहे हैं।
लाभार्थियों ने कहा कि केंद्र व प्रदेश सरकार गरीब लोगों के लिए बहुत अच्छा कार्य कर रही है। सरकार द्वारा जन कल्याणकारी योजनाओं का शत प्रतिशत लाभ पहुंचने के लिए जो विकसित भारत संकल्प यात्रा चलाई गई है वो कारगर साबित हो रही है।
बहुत बहुत धन्यवाद मोदी जी का।
सिलेंडर मिले है जी कैंप में, कैंप के अंदर और बहुत बढ़िया सरकार है जी। आ बहुत बहुत गरीबों को फायदो करने लग रही है और मैं तो कहूँ इयां ही सरकार बनती रहे और इयां ही माने सारा ने गरीबों ने बहुत मिलना चाहिए, बहुत कुछ है किन्नी ग्रांट मिलना चाहिए, किन्नी कोई समस्या है वह हल पूरा होना चाहिए बांगो। और मैं तो सरकार को बहुत बहुत धन्यवाद करूँ जी।
पीएमवाई योजना है उसका मुझे अच्छा लाभ मिला है और मैं चाहती हूँ कि मेरे साथ साथ जो मेरे गांव की जो माताएं बहनें हैं उनको भी अच्छा लाभ मिले और वो इस लाभ का फायदा उठाए। और इस जैसे सरकार का, हरियाणा सरकार और भारत सरकार का मैं तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ।
आपकी बेटी हमारी बेटी हरियाणा सरकार के द्वारा ये योजना चलाई गई थी, तो मैं उनका शुक्रिया अदा करती हूँ। मेरी एक बेटी है, मैं मुझे उस बेटी का लाभ प्राप्त हुआ है, तो मैं सभी ग्रामवासियों को कहना चाहती हूँ कि इसका लाभ ज़्यादा से ज़्यादा लें और मैं उनका तहे दिल से धन्यवाद करती हूँ।
पंचकूला के सेक्टर 26 स्थित राजकीय बहुतकनीकी महाविद्यालय का महाज्ञानी ऋषि अष्टावक्र केंद्र दिव्यांग बच्चों के लिए वरदान साबित हो रहा है। इसमें लगभग एक सौ तिरानवे मूक बधिर छात्र छात्राएं उच्च शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। महाविद्यालय के प्रधानाचार्य दलजीत सिंह ने बताया कि 10 विद्यार्थियों के साथ शुरू किए गए इस केंद्र में आज 13 राज्यों के लगभग 200 मूक बधिर विद्यार्थी शिक्षा प्राप्त कर रहे हैं। इस केंद्र में computer engineering, diploma in medical lab technology, architecture व इलेक्ट्रॉनिक्स में पढ़ाई करवाई जाती है। तीन वर्षीय डिप्लोमा कर रहे विद्यार्थियों को शिक्षित करने के लिए विशेष अध्यापक जो साइन लैंग्वेज जानते हैं, उनकी देखरेख में शिक्षा दी जा रही है। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी व मुख्यमंत्री मनोहर लाल के कुशल नेतृत्व में इनकी क्षमता को सक्षमता में परिवर्तन करने का काम इस केंद्र द्वारा किया जा रहा है।
आज इस समय 190 स्टूडेंट्स अभी एग्ज़ाम दे रहे हैं और ये तेरह स्टेट से हमारे पास बच्चे आए हुए हैं। इसमें थ्री ईयर डिप्लोमा होता है जो मैट्रिक के बाद बच्चे करते हैं और सबसे बड़ी बात है कि इसमें हिंदुस्तान का हमारे प्रधानमंत्री जी के मार्गदर्शन में और हमारे माननीय मुख्यमंत्री मनोहर लाल खट्टर जी के निर्देशानुसार ये शुरुआत की गई थी। इसके अंदर तेरह स्टेट्स के बच्चे अलग अलग जगह से यहाँ पे पढ़ने आते हैं और ये सेकंड हिंदुस्तान में सेकंड नंबर का इंस्टीट्यूट है। पहला इंस्टीट्यूट एक मद्रास में है, उसके बाद ये पंचकुला में खोला गया है।
अष्टावक्र केंद्र की कोऑर्डिनेटर डॉक्टर निधि अग्रवाल व साइन लैंग्वेज इंटरप्रेटर ने बताया कि इस केंद्र द्वारा मूक बधिर विद्यार्थियों को तकनीकी शिक्षा में पारंगत करके अपने बल पर समाज तथा अपने लिए कुछ करने की प्रेरणा दी जाती है।
अपने बल पर समाज में कुछ करने के लिए, अपने लिए एवं समाज के लिए प्रेरित कर रहा है। ये संस्थान पूरी तरह से एक जीता जागता प्रारूप है इस बात का कि जो हमारे प्रधानमंत्री जी श्री नरेंद्र मोदी जी की सोच है, अक्षम को सक्षम करके समाज के मुख्य धारा में जोड़ने का, और साथ ही हमारे माननीय मुख्यमंत्री जी के सपोर्ट का और सोच का कि ये संस्थान सरवाइव कर पा रहा है और बच्चों तक ये मैसेज पहुंच रहा है कि आप भी किसी से कम नहीं हैं।
मैंने ये लैंग्वेज इसलिए सीखी क्योंकि मेरे बच्चों को भी ये प्रॉब्लम थी, तो मैंने ये सोचा है अपने बच्चों को शिक्षा देते देते और बच्चों को भी ये शिक्षा दी जाए ताकि आने वाले टाइम में अपने लायक हो सकें और अपने जो जीविका है चला सकें और अपने माँ बाप का नाम रोशन कर सकें।
वहीं इस केंद्र में पढ़ाई कर रहे विद्यार्थियों ने बताया कि वे प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के आत्मनिर्भर बनने के आह्वान पर अमल करते हुए आगे बढ़ रहे हैं।
मेरा उद्देश्य आत्मनिर्भर बनना है, जैसा कि प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी ने देश सभी देशवासियों से आह्वान किया है। मैं यहाँ पर इलेक्ट्रॉनिक्स एंड कम्युनिकेशन की पढ़ाई कर रहा हूँ और मैं पढ़ने के बाद सक्षम होने के उपरांत अपने माता पिता की सेवा करना चाहता हूँ। मैं कंप्यूटर इंजीनियरिंग पढ़ने के बाद सॉफ्टवेयर इंजीनियर बनना चाहता हूँ ताकि मैं अपने देश को उसके विकास में योगदान दे सकूँ।
रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह आज उत्तर प्रदेश के कानपुर में सशस्त्र बल पूर्व सैनिक दिवस समारोह में शामिल हुए। पूर्व सैनिक दिवस के अवसर पर अपने संबोधन में रक्षा मंत्री ने कहा कि एक सैनिक परिवार, जाति और पंथ जैसी सोच से कहीं ऊपर उठकर राष्ट्र के बारे में सोचता है।
बनाए रखने के लिए, इस राष्ट्र की जीवंतता को बनाए रखने के लिए उसे वह नैतिक बल मिलता है जिस कारण वह मौत का भी सामना करने को सदैव तैयार रहता है। उस सैनिक का सबसे बड़ा धर्म यह हो जाता है कि मैं रहूँ या न रहूँ, मेरा देश रहना चाहिए, क्योंकि इस देश की निरंतरता में वह भी जीवित रहेगा और उसका नाम भी जीवित रहेगा।
29 जनवरी को प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के सातवें परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम के लिए अब तक दो करोड़ छब्बीस लाख से अधिक विद्यार्थी पंजीकरण करवा चुके हैं, जो एक रिकॉर्ड है। शिक्षा मंत्रालय ने पिछले महीने 12 दिसंबर से इस वर्ष 12 जनवरी तक छठी से बारहवीं कक्षा तक के विद्यार्थियों के साथ अध्यापकों और अभिभावकों से भी इस कार्यक्रम में भाग लेने के लिए माई गॉव पोर्टल पर ऑनलाइन आवेदन आमंत्रित किए थे। मंत्रालय ने बताया कि माई गॉव पोर्टल पर मिले प्रश्नों के आधार पर 2050 प्रतिभागी चुने जाएँगे। इन प्रतिभागियों को एक विशेष किट प्रदान की जाएगी। इस किट में प्रधानमंत्री की पुस्तक, एग्जाम वॉरियर्स के हिंदी और अंग्रेजी संस्करण के साथ प्रमाण पत्र दिया जाएगा। इस वर्ष प्रधानमंत्री के साथ 4000 से अधिक विद्यार्थी चर्चा करेंगे। ये कार्यक्रम दिल्ली के भारत मंडपम में होगा। परीक्षा पर चर्चा कार्यक्रम में प्रधानमंत्री मोदी परीक्षा से तनाव से मुक्त होने और विद्यालय के बाद के जीवन पर देश विदेश के छात्रों, अभिभावकों और शिक्षकों के साथ चर्चा करते हैं। ये कार्यक्रम युवाओं के लिए तनाव मुक्त वातावरण तैयार करने के प्रयोजन से आयोजित किया जाता है। समाचारों में आज इतना ही। नमस्कार।